अज पापा बनान जारे ने गुज़राद दा फेमस और जेठा लाल दा फेवरेट जिलेवी फाफडा रेसिपी बहुती जादा टेस्टी रेसिपी सी गाईज असी फर्स्ट टाइम बना के खादी ये बहुत जादा मज़ेदार सी चलो आई ता डिना सारी रेसिपी शियर सब्सक्राइब करांगे एक टोरी वेशन ओदे विच हाफ टेबल स्पून अजवायन हाफ टेबल स्पून नमक एड़ किता है थोड़ा थोड़ा एदे विच असी पानी एड़ करके इनूं चंगीतरा मिक्स करांगे फिर बाद असी नूं हाथ सदे नाल इकाटे वंगों गु सब्सक्राइब करांगे जिनी देर इनूं असी रेश्ट रख्या है उनी देर तक असी सारा जलेबियां दा बैटल वी बनाके रेड़ी कर लनने या एथे एक टोरी मैद दा यूस किता है ओदे विच वान टेबल स्पून देशी के वह एड़ किता है और एक पाउच असी इ पाथनल चंगी तरह मिक्स करांगे उस तो बाद थोड़ा जाई पानी आड़ किता है तो करीबन दो टेबल स्पून पानी आड़ किता है उस तो बाद फेर असी दो टेबल स्पून पानी आड़ किता है तो उन्हों चंगी तरह सी फैंटे आए इन्हों चंगी तरह फैंटन तो थोड़ा पानी आड़ कर सकते हैं तो थोड़ा पानी आड़ कर सकते हैं तो तुसी देख सकते हैं बेटल बिल्कुल चंगी तरह बनके रेडी हो गया इस तरीके दी कंसेंसी होनी चाहिए बनके रेडी हो गया है और फाफड़ा बनाना है इक लकट चॉपिंग बोर्ड दे उत्ते चोटा जासी स्लाइज यूज करना है जड़ा सी डोबना है उन्हों हथे लिदे नाल बिल्कुल स्ट्रेच करके और पतला जा इस तरीके आसी बनाना है नहीं वेल लंदी जुरूरत प्यंदी नाहीं कुछ करन दी बहुत इजली साथ फाफड़ा बनके रेडी हो यंदा और उस्तों बाद इन्हों असी करांगे फ्राइज इस तरीके आसी एक एक करके सारे फाफड़े बनावांगे और उन्हों फ्राइज कर लांगे जदो उसी फाफड़े नूचुकना है ताकि यो तुट़े ना या फिर फटे ना इस तरीके इजीली तुसी चोक सकते हो और इन्हों लो तू मीडियम फ्लेम फ्राइज करना हाई फ्लेम नहीं करना नितरों अंद्रों कच्चा तेस्ट आएगा सो इस तरीके साथ फाफड़े फ्राइज होगे ने देख सकते हो कि इनने ज्यादा वदिया लाग रेने फाफडा बनके रेडी हो गया हो नसी जिलेबी बना ली चाशनी बना अधित्यारी कर देयां सब तो पहले आसी कड़ाई विच एक का पानी एड किता है पानी जो दो चंगी तरह गरम हो दे विच असी एक का टोर कलर और किता है जिलेबियां एड करना वास्ते फूट कलर ना बहुत सो ना कलर आन्दा जिलेबियां वेच बटल यासी बनाके दखाता एक तानु इस तरीकिया सी राउंड राउंड कर लियाने जब जैबी नों सी फ्राइब कार लेने यां फिर उस्तो बाद इमीजेटली इस इना नू चाशनी वेच एड़ करना है और उस तो बाद 15 मिंट तक आप शीना नू चाशनी वेच रहां देना है फिर इना नू चाशनी चो बार कड़ांगे ताकि चाशनी बिल्कुल चंगी तरह एदे विच राच चिस तुसी देख सो दियो कि ना सोना कलर आया जो लेब पहला है दे वेच आलू दे लच्छ बना के आयड किते ने एवी जलेभी फाफना दे नाल मिल देने और चटनिया मिलदीया ने बहुत ज़्यादा क्रंची ने सुन दिये वेचे और बहुत आधा अच्छा प्लेवर हुंदा आई यदा टेस्ट बहुत वधी आंदा जले भ त्रहिए प्लोड की नहीं देखिए जल्दी जल्दी जाके फूल व्लोग वेको रुखाई करो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी सी तो एथ लुछे वाले आलूवे बनके रेडी होगे ने और विर्चा भी फ्राय होगे याने आफ टेबलस्पून नमक और हाफ तो जगाते ना रहे तो इन्हों जदो असी फाफड़े दिनाल खावांगे ना बहुत ज़्यादा टेस्ट वदी आन्दा है सो देख सकते हो गईस कितना वदिया करण्च आया सो इते मिर्चा भी फ्राई हो गया करण्च वाले आलू वी बन के रेडी हो गया और जलेबियां भी बन गयाने हो नसी तानों अपनी प्लेट सब करके वखाने है और जिए चटनी अबना नहीं सी काल में टिकी अबना यहां सी ज़रूरत नहीं जिन्हें जिन्हें सब्सक्राइब लोग नी वेख्या ओवी जाके फटा-फट वेखो तुसी देख सकते हैं ने वदिया तरी पॉड़ा हलका नमकीन सी जिलेवियां मिठियां सी गाइस प्रेस्ट कॉंबिनेशन जिलेवी फाफटा दा इसे करके जिलेवी फाफटा जे ठलाल दा फेवरेट सानु भी आज पता लग गया है तो पापा केंदे मैं भी टेस्ट करके वखाना है फाफटे मिर्चा रखके क क्रण्ची क्रण्ची आलू रखे होना ने नाल ही जिलेवी रखी है और चटनिया लगागे खाके वेख्या केंदे मजा आगया खाके प्रीज तुसी भी एक कवरी जिरूर इस तरीके दे जिलेवी फाफटा बना के ट्राए करें तुसी देता नूं आईदा व्लॉग अच् कालों सब्सक्राइब करें होना सी मेल दे नेक्स्ट वीडियो ची बाई